नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। देश में कोविड नाइन्टीन लगातार पांव पसार रहा है। झारखंड भी इससे अछूता नहीं है। यहां भी कोविड संक्रमितों के आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं। धोनी के माता पिता के कोरोना पॉजिटिव आने की खबरों ने खूब सुर्खियां बटोरी थी। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान और चेन्नई सुपर किंग्स के मौजूदा कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के माता पिता सोमवार उन्नीस अप्रैल को कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद दोनों को Ranchi के पल्स सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। धोनी इन दिनों इंडियन प्रीमियर लीग में खेल रहे हैं। महेंद्र सिंह धोनी के माता पिता की मौजूदा हालत पर अब खबरें सामने आई हैं। खुद चेन्नई टीम की मैनेजमेंट ने इस पर बयान दिया है कि धोनी के माता पिता के स्वास्थ्य पर नजर बनाए हुए हैं और हर तरीके की मदद पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। टीम के कोच Stephen Fleming ने कोलकाता के खिलाफ चेन्नई की टीम को मिली जीत के बाद कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के माता पिता के बारे में बात की और उनके स्वास्थ्य पर अपडेट भी दिया। मैनेजमेंट के लिहाज से हम उनके परिवार की स्थिति पर अच्छे तरीके से वाकिफ हैं और एमएस के परिवार के लिए हर तरीके की मदद का इंतजाम किया जा रहा है। स्थिति इस वक्त नियंत्रण में है, लेकिन हम हर एक चीज़ पर अगले कुछ दिनों तक नज़र बनाए रखेंगे। ये वक्त हर किसी के लिए मुश्किल है और जिस तरीके से इसने भारत पर असर डाला है, उसी तरीके से इसका प्रभाव आईपीएल में खेल रहे साथियों और उनके परिवारजनों पर भी आया है। धोनी के परिवार में बीमार हुए लोगों के जल्द स्वस्थ होने की कामना करते हुए फ्लेमिंग ने कहा, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इस बात को पक्का करें कि उनको किसी भी तरीके की सहायता की जरूरत है तो उन तक पहुंचाया जाए। उनके परिवार के लोग जल्द ही स्वस्थ होकर वापस लौटें। बता दें, धोनी की अगुवाई में चेन्नई सुपर किंग्स ने इस सीजन अब तक शानदार खेल दिखाया है। टीम ने शुरुआती चार में से तीन मुकाबले जीत पॉइंट्स टेबल में टॉप पर जगह बनाई हुई है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।